Hello friend, welcome my YouTube channel electrical and job information. So आज जो टॉपिक है What is colourful ball, क्योंकि हमारे यहाँ दो तरीके की ट्रांसमिशन लाइन होता है, ठीक है, उसमें एक ही ट्रांसमिशन लाइन पे हमें कुछ कलरफुल बॉल्स दिखाई देते हैं। तो वो जो कलरफुल बॉल्स है वो उसका कलर के कौन कौन सी कलर में अवेलेबल होता है और उस कलरफुल बॉल का साइज़ क्या होता है, उसका वेट क्या होता है, उसका यूजिंग एरिया मतलब कौन कौन सी एरिया पे ये कलरफुल बॉल यूज़ होता है और इसका यूजिंग purpose, ठीक है, तो मतलब कहाँ कहाँ और किस पर्पस पे ये बॉल यूज़ किया जाता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आज इस वीडियो में हम आपको देंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो का आगे बढ़ाते हैं। और हाँ प्लीज़ जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और bell icon को प्रेस कीजिए, ठीक है। और चैनल और वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक comment और share kijiye. और आप मेरे डिस्क्रिप्शन पे विजिट kijiye, और भी आपको इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड और भी आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, ठीक है। सो देखो, मैंने तो आपको बोल दिया कि ये बॉल ट्रांसमिशन लाइन पे दिखाई देते हैं, लेकिन मैंने आपको ये नहीं बोला कि ये ओवरहेड पे या अंडरग्राउंड पे, क्योंकि हमारे इंडिया पे दो तरीके से इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन होता है, ठीक है। एक होता है ओवरहेड और दूसरा होता है अंडरग्राउंड। तो हमें जो दिखाई देता है ऑब्वियसली ओवरहेड, हमें कभी अंडरग्राउंड की केबल दिखाई नहीं देता है क्योंकि ये मिट्टी के अंदर रहता है। तो जाहिर सी बात है ये जो कलरफुल बॉल है, ठीक है, ये जो कलरफुल बॉल है ये हमको ओवरहेड लाइन पे ही दिखाई देते हैं, ठीक है। और देखिए दूसरी बात, इस बॉल का ओरिजिनल नेम क्या है, इसको हम रनिंग रनिंग वाट पे हम कलरफुल बॉल बोलते हैं, लेकिन इसका जो ओरिजिनल नेम है ये होता है Aerial marker ball, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। इसका क्या नाम होता है, Aerial marker ball, ओके। और और क्या सीखा आपने यहाँ से, ये बॉल आपको हमेशा ओवरहेड लाइन पे ही दिखाई देता है, ठीक है, कभी भी आपको अंडरग्राउंड पे नहीं दिखाई देगा, ओके। नेक्स्ट, सो आप देखो इस बॉल का चार कलर पे हमको दिखाई देता है, ठीक है। तो आप कभी भी इस बॉल को देखेंगे Aerial marker marker ball को, तो आपको जो भी कलर देखेंगे वो पहला ऑरेंज, येलो, वाइट, रेड। तो ये जो बॉल होता है ये बॉल इसी चार कलर के अंदर अवेलेबल है और इसका और पांचवा कोई कलर नहीं है, ठीक है। आपको या फिर ऑरेंज दिखाई देगा या फिर येलो या फिर वाइट या फिर रेड, और इसके बाहर आपको कोई भी कलर पे ये बॉल नहीं दिखाई देगा, ओके। सो आप देखो इसका जो साइज़ होता है, मतलब इसका जो डायमीटर होता है इस बॉल का, तो इसका डायमीटर आप इंची में करेंगे तो 36 इंची तकरीबन इसका साइज़ होगा, मतलब डायमीटर होगा। और अगर आपको सेंटीमीटर में चाहिए तो आपको 91 सेंटीमीटर पे। तो ये क्वेश्चन आपको काफ़ी बार इंटरव्यू में पूछा जा सकता है। तो आप इधर से इसका साइज़, इसका इंची में साइज़ थर्टी सिक्स इंची और सेंटीमीटर पे नाइन्टी वन सेंटीमीटर होगा। और इसका जो वेट होता है five point five to five point seven K G इसका वेट होता है। और ये बॉल किस मटेरियल से बनी है, इस बॉल को प्लास्टिक मटेरियल से बनाया गया है, ठीक है। तो आपको यह से क्या क्या सीख मिला, ये साइज़ है, ये वेट है, इसका क्या साइज़ है, इसका क्या वेट है, ये बॉल कौन सी मटेरियल से बना है, इस बॉल हमको किस कलर पे मिलता है, ठीक है। और इस बॉल कौन सी ट्रांसमिशन लाइन पे यूज़ होता है, ओवरहेड या अंडरग्राउंड, और इस और इस बॉल का ओरिजिनल नेम क्या है, ये सारी बात आपको मालूम हो गया है। चलिए आप देखते हैं इसका यूजिंग एरिया कहाँ है और किस पर्पस पे ये यूज़ किया जाता है और ये कितने डिस्टेंस पे यूज़ किया जाता है, ये सारी बात आगे जानेंगे। तो आप वीडियो को आगे देखते रहिए। सो, देखो इस बॉल का यूज़ कहाँ होता है, मतलब इसका यूजिंग एरिया, तो कौन कौन से एरिया पे यूज़ होता है। बेसिकली थ्री एरिया पे ये यूज़ होता है और वो थ्री एरिया क्या है, पहला हीलिंग एरिया, दूसरा है लॉन्ग डिस्टेंस मतलब रिवर वाला जो एरिया है, मतलब जहाँ पे लॉन्ग डिस्टेंस रहता है वहाँ पे ये यूज़ होता है। और तीसरा क्या है, नियर रनवे, रनवे मतलब क्या होता है, एयरपोर्ट, ठीक है। तो जहाँ फ्लाइट उतरता है और फ्लाइट उड़ता है उसी जगह पे ये यूज़ होता है, ठीक है। तो आपको इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई, तो इसी बात पे वीडियो को एक लाइक कीजिए और वीडियो को share kijiye अपने फ्रेंड के साथ। और हाँ, आपको और भी इलेक्ट्रिकल वीडियो चाहिए तो आप मेरे साथ सॉरी <clears throat> मेरे मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन पे विजिट कीजिए और आपको और भी सारी वीडियो मिल जाएंगे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक से रिलेटेड। और आपको मेरे साथ facebook पे जुड़ना है तो आप डिस्क्रिप्शन पे विजिट कीजिए, वहाँ पे आपका facebook पेज का लिंक मिल जाएगा और वहाँ पे आप कोई भी क्वेश्चन थ्रो कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड, वो क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व कर दूंगा। तो नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट आता है डिस्टेंस ऑफ टू बॉल। तो ये इसका जो दोनों बॉल, पहला आप मान लीजिए पहला बॉल यहाँ पे है तो दूसरा बॉल यहाँ पे है, ठीक है। तो इसका जो डिस्टेंस होगा वो डिस्टेंस कितना होगा, वो डिस्टेंस आपको 200 फीट होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब दो बॉल का डिस्टेंस क्या होना चाहिए, 200 फीट, ओके। तो नेक्स्ट क्या आता है देखते हैं। अब देखो ये बॉल अगर आपको नियर रनवे पे मतलब एयरपोर्ट के पास आपको और कभी भी जहाँ पे हेलीकॉप्टर और फ्लाइट उतरते हैं और उठते हैं वहाँ पे अगर आपको ये बॉल लगाया जाता है तो उसका जो डिस्टेंस होता है वो क्या डिस्टेंस होता है, thirty feet to fifty feet, मतलब thirty to fifty feet distance होता है। और मीटर पे हम करेंगे तो ten to fifteen metre distance होता है। ये डिस्टेंस क्या होता है, नियर रनवे पे। और ये जो 200 फीट होता है ये आपको हीलिंग एरिया पे या लॉन्ग डिस्टेंस पे, ठीक है। तो देखो ये जो बॉल होता है यूजिंग पर्पस, तो इसको कौन कौन सी पर्पस पे यूजिंग किया जाता है, बेसिकली और मेनली प्रोटेक्शन पे ये यूज़ किया जाता है, प्रोटेक्शन पर्पस। तो कौन क्या प्रोटेक्शन होता है, ह्यूमन लाइफ और, और इंफ्रास्ट्रक्चर, ओके। और तीसरा क्या दिया है, तीसरा दिया है हेलीकॉप्टर सेफ्टी। तो ह्यूमन सेफ्टी और इंफ्रास्ट्रक्चर और हेलीकॉप्टर सेफ्टी कैसे होता है, देखो आपको कोई भी आ, कभी भी हीलिंग एरिया पे हेलीकॉप्टर क्या होता है, ज़्यादा ऊंचाई पे नहीं उड़ता है, ठीक है। तो जब ज़्यादा ऊंचाई पे नहीं उड़ता है तो वो जो हमारा जो ओवरहेड ट्रांसमिशन का वायर होता है वो हेलीकॉप्टर से दिखाई नहीं देता। तो पायलट को कैसे पता चलता है कि वहाँ पे ट्रांसमिशन का वायर है? तो ये जो कलरफुल बॉल होता है, मतलब Aerial ball, और इसका ऑरेंज येलो वाइट रेड, ये चारों कलर पे ये बॉल मिलता है। तो इसी बॉल को देखने के बाद पायलट को ये मालूम होता है कि यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन है, ठीक है। तो हुआ ना प्रोटेक्शन के पर्पस और हेलीकॉप्टर सेफ्टी। और इसके साथ देखो, अगर पायलट को पता चलता है तो वो क्या करता है, फ्लाई हेलीकॉप्टर को वहाँ से घुमा देता है। तो मतलब घुमा, जब घुमा देंगे तो इसका क्या होगा, इसका ह्यूमन सेफ्टी हो जाएगा और एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेफ्टी हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो इतना ही था। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद है, और आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, और वीडियो को लाइक कमेंट एंड share kijiye, और अपने दोस्तों को बोलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। Thank you दोस्तों।